आज हम बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज का जो हम प्रैक्टिस सीरीज चला रहे हैं, उसमें हमारा जो अगला सब्जेक्ट जो है Highway engineering है। Highway engineering का पहला चैप्टर हमारा जो है Highway डेवलपमेंट एंड प्लानिंग है, ठीक है। तो आज हम देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। पहला क्वेश्चन लिख रहा है कि according to recommendation of Nagpur conference the width formation width formation for of an ideal national highway in hard hard rock cutting. Hard rock cutting के लिए जो हमारा जो है फॉर्मेशन विथ कितना डिसाइड किया गया था नागपुर कॉन्फ्रेंस में, तो इसका जो आंसर जो है राइट आंसर क्या है हमारा सेवन पॉइंट नाइन है हमारा, ठीक है। अगला देखेंगे, ये इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये देखिए सी और डी इसलिए नहीं होगा क्योंकि हमारा जो मिनिमम जो हमारा पर लेन जो होता है कितना होता है सेवन पॉइंट फाइव हो गया एक लेन का, लेकिन Highway जब भी हम बनाते हैं तो टू लेन का बनाते हैं तो इंटू टू हो जाता है, तो सात मीटर तो ऐसे ही हो गया। प्लस हमारा क्या होता है, हम लोग क्लियरेंस भी तो कुछ देते हैं, तो मान लीजिए पॉइंट नाइन का हमारा हो गया, तो इस तरह से हमारा क्या था सेवन पॉइंट नाइन का हमारा क्या था फॉर्मेशन विथ था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, आगे है the the road development plan for India period nineteen eighty one to two thousand one is also known as. कह रहा है कि हमारा उन्नीस सौ इक्यासी से दो हज़ार एक के बीच में उसको हम लोग कौन सा रोड प्लान बनते हैं, तो लखनऊ का, लखनऊ का क्या होगा, लखनऊ का हमारा ही था, लखनऊ का ही इसका राइट आंसर होगा क्योंकि यही लास्ट हमारा प्लान क्या था उन्नीस सौ इक्यासी से हमारा दो हज़ार एक वाला था। लेकिन पहला हमारा कब था उन्नीस सौ तैंतालीस से तिरसठ का था, लेकिन चूँकि पहले ही काम पूरा हो गया था तो हमारा इकसठ में हो गया था, ठीक है। दूसरा हमारा फिर बॉम्बे में हुआ था, बॉम्बे में कब हुआ था हमारा इकसठ से इक्यासी से हुआ था। और फिर तीसरा हमारा कॉन्फ्रेंस जो हुआ था प्लान का वो हमारा लखनऊ प्लान हुआ था इक्यासी से दो हज़ार एक के बीच में। कानपुर का कोई प्लान नहीं किया गया था, फिर सिर्फ हमारा तीन ही रोड प्लान थे, डेवलपमेंट प्लान थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिखा हुआ है all the specification for highway planning and design are given by. जो भी Highway का डिजाइन या फिर उसमें कुछ स्पेसिफिकेशन है वो कौन निर्धारित करता है, तो हमारा आईआरसी करता है, इंडियन रोड कांग्रेस करता है, ठीक है। एचआरबी जी नहीं ये भी नहीं करता, एम भी ये भी नहीं करता है, और सीआरआरआई ये भी नहीं करते। तो राइट आंसर क्या होगा इसका, ए होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है drainage camber in the road is provided for. Camber हम किसके लिए प्रोवाइड करते हैं, तो इसका राइट जो आंसर होगा क्या होगा हमारा इफेक्टिव ड्रेनेज होता है। कैम्बर हमेशा इसलिए प्रोवाइड करते हैं ताकि जैसे ही वर्षा पानी, जैसे ही बरसात हो तो पानी हमारा क्या उस पर लगे ना, तुरंत ड्रेन आउट होकर नाले में चला जाए, ठीक है। अगर पानी रोड पर लगेगा तो क्या होगा कि हमारा सब ग्रेड सॉइल में पानी जाएगा, फिर हमारे क्या होगा रोड हमारा टूटना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगर बिटुमिन का रोड है तो उसको जानते ही पानी का ही दुश्मन होता है क्या, बिटुमिन, ठीक है। तो बिटुमिन के साथ क्या होता है डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग प्रयास करते हैं कि हम लोग जल्द से जल्द पानी वहाँ से ड्रेन आउट हो जाए, ठीक है। इसीलिए हम लोग कैम्बर प्रोवाइड करते हैं। कैम्बर देखेंगे तो यहाँ पर तीन तरह से प्रोवाइड करते हैं, एक हमारा पैराबोलिक होता है, दूसरा स्ट्रेट होता है, तीसरा हमारा कॉम्बिनेशन स्ट्रेट और पैराबोलिक तीनों का होता है। यहाँ पर क्वेश्चन ये कभी कभी पूछ देते हैं कि हाइट कितना होता है, ठीक है, तो इसको फार्मूला याद रखेंगे और हमेशा इसको एक आध क्वेश्चन इस पर आया हुआ इस पर प्रैक्टिस भी कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> लिखा हुआ है recommendation recommended camber for camber for high water bound macadam, ठीक है, वाटर बाउंड मैकडम के लिए कैम्बर कितना होता है, ठीक है। तो चूँकि कैम्बर जो होता है एरिया के हिसाब से डिवाइड किया गया है, एक होता है लाइट रेन और दूसरा हमारा जब होता है हैवी रेन। हैवी रेन के लिए क्या होगा, लाइट रेन के लिए हम बात करते हैं तो one point seven, two point zero, two point five और लास्ट हमारा थ्री होता है। अगर फिर हम हैवी रेन के लिए बात करेंगे तो टू हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, थ्री हो जाएगा और फोर हो जाएगा, ठीक है। पहला किसके लिए होता है, पहला जो हमारा होता है वो हमारा आरसीसी रोड के लिए होता है, दूसरा हमारा बिटुमिन के लिए होता है, ये बिटुमिन के लिए हो जाएगा, तीसरा हमारा क्या होता है वाटर बाउंड मैकडम के लिए होता है, तीसरा जो होता है तीन से चार परसेंट वाला जो होता है वो हमारा अर्थ रोड के लिए होता है, ठीक है। तो इसमें जो पूछा हुआ है किसके लिए पूछा, वाटर बाउंड मैकडम के लिए पूछा, मतलब किसके लिए टू पॉइंट फाइव से थ्री के बीच में हमारा होगा। तो अगर इसको हम लोग चूंकि ये दिया है हम किसमें परसेंटेज जो बता रहे हैं और ये हमारा स्लोप में दिया हुआ, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा one in thirty thirty three to one in forty, ठीक है। इसका आगे देखते हैं, टेबलर भी दिया हुआ है, टेबल भी यहाँ पर हम लोग याद कर लेंगे। ये देखेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। किसका पूछ लेगा, थिन बिटुमिन सरफेस के लिए क्या होता है, वाटर बाउंड मैकडम के लिए क्या होता है, अर्थ के लिए क्या होता है। तो यहाँ से हम लोग डेसिमल और फ्रैक्शन में दोनों को वैल्यू हम लोग याद कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है the ideal form of curve for summit curve. Summit curve के लिए आइडियल हमारा जो कर्व होता है कैसा होता है, स्पाइरल जी नहीं, स्पाइरल इसलिए नहीं होता, स्पाइरल हमारा किस किस में होता है, हम जब ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड करते हैं तो उसके लिए हमारा आइडियल होता है। पैराबोलिक जी नहीं, पैराबोलिक नहीं होगा। इस सर्कुलर जी हाँ, सर्कल तो होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है आइडियल पूछा तो इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा। लेकिन अगर यही पूछ देता हमको कि एक्चुअली वो प्रैक्टिस कर, कर करते हैं, प्रोवाइड क्या करते हैं हम लोग सबमिट करके लिए, तब तो हमारा आंसर बी होता है। लेकिन इस क्वेश्चन के हिसाब से हमारा ये सी होगा क्योंकि आइडियल पूछा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है if the stopping distance and average length of vehicle अठारह metre and six metre respectively then the theoretical maximum capacity क्या होगा अगर स्पीड हमारा दस मीटर पर सेकंड का दिया हुआ है। तो हम थ्योरेटिकल कैपेसिटी बराबर क्या पता है, एक हज़ार वी बाई एक C equal to one thousand V upon S होता है। यस क्या होता है हमारा, स्पेसिंग होता है। स्पेसिंग निकालने के लिए दो तरीका है, zero point two V plus L होता है और अगला क्या होता है एस एस डी और प्लस एल होता है। फिर दोनों में से क्या जो मैक्सिमम होगा उसी को हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो फिर इसमें रखेंगे जो आएगा इन दोनों में से वैल्यू मैक्सिमम आएगा और रखने के बाद से यहाँ पर पुट करेंगे तो कैपेसिटी हमारा जो आती है वो पंद्रह सौ आती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है centrifugal force on a car moving on a horizontal circular curve is proportional to, ठीक है, किसके प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो हमको पता है क्या पता है, P बराबर होता है, P बराबर होता है क्या, एम we square are होता है, एम we square are होता है, ठीक है। और मास को हम लोग वेट के टर्म में रखते हैं तो कैसे लिखेंगे, एम बराबर क्या हो जाएगा, डब्लू बाई जी हो जाएगा। तो यहाँ पर पुट करेंगे एम का वैल्यू तो क्या आ जाएगा, इसका जो राइट आंसर आएगा डब्लू we square are आएगा, ठीक है, we square are आएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ था minimum rolling radius for curve, rolling design speed भी दिया हुआ है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन एफ दिया है, acceleration due to gravity G दिया हुआ है, और ई हमारा क्या दिया हुआ है, सुपर एलिवेशन दिया हुआ है। तो हमको पता है, क्या पता है, E plus V is equal to V square, V square upon G R minimum, ठीक है। और यहाँ पर ई क्या है, हमारा जो होता है सुपर एलिवेशन होता है, एफ क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होता है, वी हमारा क्या होता है, डिजाइन स्पीड होता है, ठीक है। और आर क्या होता है, हमारा रोलिंग रेडियस होता है, ठीक है, मिनिमम रोलिंग रेडियस होता है। तो फिर आर बराबर क्या हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा, V square upon E plus F bracket में और इंटू में क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर क्या आएगा हमारा, ये सी आएगा, ठीक है। इससे न्यूमेरिकल भी बनता है हमारा, ठीक है। आगे देखते हैं, लिखा हुआ है absolute minimum radius of curve for the safe operation, speed हमारा दिया हुआ है कितना, एक हज़ार सॉरी एक सौ दस किलोमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारा जो है आर मिनिमम बराबर, अभी हमने देखा था ना, आर बराबर आर मिनिमम बराबर क्या होता है हमारा, V square E plus F into G होता है, ठीक है। ई का वैल्यू हमको पता है, प्लेन मान लेते हैं तो कितना होता है, सेवन परसेंट होता है। एफ का वैल्यू कितना होता है हमारा, एफ का वैल्यू जो होता है हमारा जीरो पॉइंट थ्री फाइव होता है, और जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट होता है। वी का वैल्यू हमारा दिया है वन, वन हंड्रेड टेन दिया हुआ है। इसको रखेंगे, जो आंसर आएगा वही हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इसको मैंने सॉल्व नहीं किया है, ठीक है, आप लोग कर लीजिएगा कितना आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला लिखा हुआ what is the psychological widening of the pavement on the horizontal curve of, of radius 230 metre for rolling speed, ठीक है। कह रहा है हमारा कि साइकोलॉजिकल वाइडनिंग के लिए हम लोग जहाँ पता है ना, जब हमारा हॉरिजॉन्टल कर्व होता है, हॉरिजॉन्टल कर्व अगर गाड़ी मुड़ रही है तो हम लोग एक्स्ट्रा वाइडनिंग देते हैं। जो रोड की चौड़ाई तो होती है वो तो देते ही हैं, उसके साथ हम लोग एक्स्ट्रा वाइडनिंग भी देते हैं ताकि हमारा व्हीकल जो है आसानी से वहाँ पर मुड़ जाए। क्यों होता है कि व्हीकल हमारा रिजिडिटी होता है और थोड़ा सा ड्राइवर को भी एक थोड़ा सा वहाँ पर एक्स्ट्रा हमको साइकिल मन में डर जो रहता है वो कम हो जाता कि, कि गाड़ी हमारा लेकिन जाएगा नहीं, उतना ही रोड में ही चल जाएगा, लेकिन एक्स्ट्रा फिर भी हम लोग साइकोलॉजिकल इफेक्ट के लिए और व्हीकल रिजिडिटी की वजह से हम लोग एक्स्ट्रा प्रोवाइड करते हैं। तो वही पूछ रहा है कि हमारा कितना होता है, कौन सा साइकोलॉजिकल, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे अगर हम फार्मूला की बात करेंगे, एक्स्ट्रा वाइडिंग बराबर क्या होता है, क्या होता है, N L square two R plus V upon nine point five root R होता है, ठीक है, nine point five root R होता है। तो अब ये पहला वाला जो होता है N L square by two R जो होता है ये हमारा मैकेनिकल होता है, क्योंकि इसमें एल लेंथ दिया हुआ है, लेंथ किसका होता है, व्हीकल का बेस का होता है, ठीक है, तो ये मैकेनिकल होता है। साइकोलॉजिकल क्या होता है, V nine point five R होता है, ठीक है, ये हमारा साइकोलॉजिकल होता है। तो यहाँ पर देखेंगे वी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है अस्सी किलोमीटर पर आवर दिया है और रेडियस आर दिया हुआ है। इसको रखेंगे, सॉल्व करने के बाद जो आंसर आता है हमारा वो बी आता है, zero point five five triple five आता है, ठीक है, यही शायद आएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं the stopping sight distance depend upon the, किस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो एस एस डी बराबर हमको पता है क्या होता है, एस एस डी बराबर हमको पता है स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस बराबर V T plus V square two G bracket में एफ प्लस माइनस एन, मतलब इफिशियंसी, इफिशियंसी, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे टोटल रिएक्शन टाइम, जी हाँ ये भी हमारा राइट है, स्पीड ऑफ ये भी है, एफिशिएंसी ऑफ ब्रेक ये भी है, मतलब ऑल ऑप्शन करें डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है pick up the incorrect statement for, from the following width of the right of way is decided to accommodate, ठीक है। इनकरेक्ट कौन सा है, जब हम लोग क्या करते हैं राइट वे जब डिसाइड करते हैं उस टाइम क्या हम लोग इसमें वो नहीं होता है। फॉर्मेशन विथ होता है, जी हाँ, स्लाइस स्लोप भी, क्योंकि रोड हो गया, रोड का पेमेंट हो गया, ये वाला कैरी जिसको बोलते हैं, ये साइड स्लोप होता है, फिर हमारा कुछ एक्स्ट्रा रोड का मार्जिन होता है, ठीक है। इसमें जो होता है इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो होगा फॉर्मेशन विथ होगा, साइड स्लोप भी होगा, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल कर्व होगा। किसमें हम लोग ऐड करते हैं, राइट वे में करते हैं, लेकिन इसमें क्या पूछा है, नहीं है, इनकरेक्ट पूछ रहा था। इसका जो आंसर होगा क्या होगा, वो हमारा डी होगा, वर्टिकल कर्व हम इसमें ऐड ऑन नहीं करते हैं, ठीक है। What is the, next देखते हैं, what is the value of lateral coefficient of friction as per I R C. I R C के अकॉर्डिंग हमारा लेटरल कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना होता है, जीरो पॉइंट वन फाइव होता है, ठीक है। वही अगर लॉन्गिट्यूडनल पूछता तो हमारा कितना लेते हैं, zero point three five to zero point four तक हम लोग वैल्यू इसको लेते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, लिखा हुआ है, लिखा हुआ है calculate the stopping sight distance in metre for the descending gradient इतना दिया हुआ है, डिजाइन स्पीड इतना दिया है, टेकिंग कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दिया है इतना दिया है, टोटल रिएक्शन टाइम इतना दिया हुआ है, ठीक है, टू मीटर टू सेकेंड दिया हुआ है। तो एस एस डी पूछ रहा है हमको, ठीक है। तो एस एस डी इसको कैलकुलेट करेंगे तो एस एस डी बराबर क्या होता है, V T plus V square टू जी ब्रैकेट में एफ प्लस माइनस एन, ठीक है, मतलब एफिशिएंसी, ठीक है। अब किसका पूछा, डिसेंडिंग पूछा तो मतलब माइनस हो जाएगा। यहाँ पर बी का वैल्यू रखेंगे, किसमें दिया हुआ है, किलोमीटर में दिया। ये जो हम फार्मूला लिखे हुए हैं एम भी का वैल्यू मीटर में रखा हुआ है, मीटर पर सेकेंड में, इसको किलोमीटर में चेंज कर लेंगे, मतलब zero point two five, zero point, zero point two eight से मल्टीप्लाई कर देंगे भी के जगह पर, ठीक है। तो हमारा किसमें आ जाएगा, किलोमीटर में हमारा ये सब हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो इसमें रखेंगे, जो राइट आंसर होगा क्या है वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखेंगे, लिखा हुआ है what will be the shift of the, uh, shift of transition curve if the length of transition curve is 80 metre and radius of curve is, is 300 metre, ठीक है। तो हमारा शिफ्ट बराबर क्या होता है, 24, ठीक है। देखिए आगे लिखा हुआ 24, ठीक है, ये लिखा हुआ है यस बराबर लिखा हुआ है, यस बराबर लिखा है L square twenty four R होता है, ठीक है। एल स्क्वायर हम यहाँ पर गलती लिख रहे थे, ठीक है, यस एक मिनट, यस बराबर होता है L S square point twenty four R होता है, ठीक है। तो यहाँ पर लेंथ क्या दिया है, क्या दिया हुआ है, हम लोग पहले ट्रांजिशन कर्व दिया हुआ है, उसका लेंथ दिया कितना 80 मीटर दिया हुआ है, और रेडियस हमारा कितना दिया हुआ है 300 मीटर दिया हुआ है। इसको वैल्यू रखेंगे, पुट करेंगे, देखेंगे हमारा कितना आंसर आ रहा है, ठीक है। ये शायद 8 9 आया हुआ है, ठीक है। मैंने कैलकुलेट तो किया, किया है, देख, देख लीजिएगा कितना शायद इतना आएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर जो होगा हमारा सी होगा, ठीक है। शिफ्ट होता क्या है पहले, ठीक है, जब हम लोग रोड जो हमारा क्या होता है ट्रांजिशन कर्व और सर्कुलर कर्व, ट्रांजिशन कर्व जो हम, ट्रांजिशन कर्व जहाँ प्रोवाइड करते हैं तो कुछ पोर्शन तो हमारा स्ट्रेट होता है, कुछ पोर्शन हमारा क्या होता है सर्कुलर होता है। तो मिलाने के लिए कुछ हमको शिफ्ट करना पड़ता है, किसको, सर्कुलर कर्व को स्ट्रेट से मिलाने के लिए। वही शिफ्ट यहाँ पर पूछ रहा है कि शिफ्ट हमारा कितना होगा, ठीक है। आगे देखेंगे, लिखा हुआ है which instrument is used for measuring of longitudinal coefficient of friction. Longitudinal coefficient of friction जो होता है कैसे हम लोग मेजरमेंट करते हैं, bump integrator, both bump integrator and roughometer, जी दोनों से हम लोग करते हैं, बम्प इंटीग्रेटर से और भी हमारा रफोमीटर दोनों से करते हैं। हमारा रफनेस कितनी होना चाहिए, 150 सेंटीमीटर पर किलोमीटर हमारा है तो गुड है, अगर ज़्यादा होता है तो फिर कंडीशन हमारा तो चेंज हो जाता है। आगे लेके देखेंगे which of the following is correct statement for the cross slope. Cross slope के किसके लिए पूछ रहा है, शोल्डर के लिए पूछ रहा है। तो ये हमको पता है कि हमारा ये रोड हो गया, इस पर तो हम लोग कैरेज जो बनाते हैं, साथ में हम लोग किनारे वाला जो पार्ट बनाते हैं जो रफ होता है, ठीक है, उसी को तो हम लोग शोल्डर बोलते हैं। तो उस पर भी हम लोग स्लोप देते हैं। तो बोल रहा है कितना देते हैं हम लोग, तो इसका जो होता है point five percent steeper than the cross slope of the pavement. Pavement से हमारा क्या होता है, हम लोग पॉइंट फाइव परसेंट और हम एक्स्ट्रा देते हैं, किसका देते हैं, शोल्डर का देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है intermediate sight distance equal to हमारा जो होता है I S D किसके बराबर होता है, तो two time S S D के बराबर होता है, ठीक है। तो राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है कि हमारा करेक्ट वैल्यू किसका पूछ रहा है, लेटरल और लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन के लिए वैल्यू हमारा एज पर I R कितना है, तो ठीक है। तो मैंने बताया था लॉन्गिट्यूडनल के लिए कितना है, zero point three five two four होता है और हमारा लेटरल के लिए ज़ीरो पॉइंट वन फाइव होता है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा क्या होगा, बी होगा, ठीक है। आगे लिखा हुआ है, क्या पूछ रहा है, calculate the design rate of super elevation on highway in the plain terrain if the design speed of highway is इतना दिया है, रेडियस ऑफ कर्व इतना दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग को पता है कि जब प्लेन टेरियन होता है, जब हमको पता है कि प्लेन टेरियन होता है तो हमारा सुपर एलिवेशन मैक्सिमम कितना सेवन परसेंट से ज़्यादा हम लोग नहीं दे सकते हैं। तो ठीक है, इसका जो आंसर जो होगा क्या होगा, सात हो जाएगा। यहाँ पर देख रहे हैं सब एक्स्ट्रा ही दिया हुआ है, लेकिन आप कैलकुलेट भी करेंगे तो हमारा क्या आएगा, देखेंगे यहाँ पर सात ही आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग सुपर एलिवेशन जब कैलकुलेट किए हैं ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, हम लोग पच्चीस परसेंट क्या करते हैं, रिड्यूस करके करते हैं ना वेलोसिटी को सुपर एलिवेशन कैलकुलेट करने के लिए, तो हमारा ये सात परसेंट आएगा, ठीक है। E equal to zero point seven five V square upon G R जो होता है, ठीक है। आगे देखेंगे right of way is summation of the width of, ठीक है। राइट ऑफ वे जो होता है हमारा रोड का, ठीक है, वो किसका सम होता है, कैरेज ऑफ शोल्डर, जी हाँ इसका भी तो होता है, carriage way shoulder and margin of road, जी हाँ इसका भी होता है, carriage way way and road margin, जी हाँ इसका भी होता है, carriage road margin and shoulder इसका भी होता है, ठीक है। मतलब सबका होता है, लेकिन इसमें क्या किया गया, अप्रोप्रिएट जो इसका आंसर होगा तीनों का जो इसमें सम होगा वही हम इसका आंसर होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो हमारा बी हो जाएगा। कैरेज वे और शोल्डर और रोड मार्जिन क्या होता है, तीनों का सम होता है, क्या होता है हमारा राइट ऑफ वे होता है। <clears throat> यहाँ पर देखेंगे हमने ये बनाया हुआ है, फिगर भी यहाँ पर डाला हुआ है, ठीक है। किसको हम लोग कैरेज वे बोलते हैं, राइट ऑफ वे किसको बोलते हैं, एक बार वीडियो को पॉज करके यहाँ पर देख लें आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा हुआ है, ये gradient on a highway is one in twenty, radius of curve इतना दिया, after grade compensation grade to be provided should not be less than four percent, calculate the grade compensation, ठीक है। तो ग्रेड कंपनसेशन के लिए हमारा जो होता है दो फार्मूला होता है, ठीक है, एक सेवेंटी फाइव बाई are होता है और एक हमारा थर्टी प्लस, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है thirty plus R R by R होता है, ठीक है। इन दोनों में से क्या होना चाहिए, मिनिमम जो वैल्यू लेंगे वही हमारा ग्रेड कंपनसेशन होता है। तो ग्रेड कंपनसेशन के लिए आर का वैल्यू कितना दिया हुआ था हमारा दो सौ दिया हुआ है। कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या दिया, zero one point one five percent दिया, zero point three seven five दिया होता है। इनमें से जो मिनिमम होगा वो कौन सा होगा, zero point थ्री एट होगा, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में हम देखते हैं पूछा क्या है, देखिए यहाँ पर क्या पूछा है, ग्रेड कंपनसेशन ही पूछा हुआ है, ग्रेड कंपनसेशन पूछा हुआ है, कितना करना है हमको, तो वो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। लेकिन वही हमारा कंपनसेटेड ग्रेड पूछता तब हमारा ये आंसर चेंज हो जाता। देखेंगे कंपनसेटेड ग्रेड हमारा जो होता है, जो ग्रेड हम प्रोवाइड किए रहते हैं, जो ग्रेड हम प्रोवाइड किए रहते हैं उसमें से ग्रेड कंपनसेशन आता है, माइनस करने के बाद जो वैल्यू आएगा वही हमारा क्या हो जाता है, ग्रेड कंपनसेशन हो जाता है, ठीक है। ये क्या होता है कि ग्रेड कंपनसेशन होता है कि जब हमारा हॉरिजॉन्टल कर्व हम जो बनाते हैं, ड्रा करते हैं, बनाते हैं ना एक्चुअल में, तो वहाँ पर क्या होता है, कभी कभी होता है हॉरिजॉन्टल पर हमारा दो जो रोड मिल रहे हैं तो एक ही क्या एक ही ग्रेडियंट तो होगा नहीं, तो वहाँ पर हमको कंपनसेट करना पड़ता है, कम करना पड़ता है, ठीक है। या फिर हिली एरिया जो हो गया वहाँ पर भी हमको ये सब चीज़ें प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो वहाँ पर ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ है a portion of roadway contiguous with the travel way and is intended for the accommodation of stopped vehicle is called, ठीक है। हमारा जो होता है व्हीकल जो होता है स्टॉप करने के लिए रोड के अलावा और कौन सा चीज़ होता है, कौन सा सरफेस होता है, तो हमारा क्या होता है, कैरेज भी तो हम लोग करते ही हैं, कर्व जी नहीं होता, शोल्डर जी हाँ, मीडियम जी नहीं, हमारा जो होता है शोल्डर ही होता है, ठीक है। कैरेज वे तो ये हो गया, रोड हो गया, रोड के किनारे जो रफ वाला होता है वो होता है, ठीक है। कर्व हम लोग क्या बनाते हैं, एक वर्टिकल टाइप का एक बाउंड्री बनाते हैं रोड का, वो कर्व होता है। मीडियम क्या होता है, जिसको हम लोग सेपरेटर बोलते हैं, रोड में हम लोग डिवाइडर जो बोलते हैं वही हमारा मीडियन हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, in a highway an ascending gradient of one in hundred meet with the descending gradient determine the deviation angle, ठीक है। डिविएशन एंगल पूछ रहा है, मतलब एन बराबर पूछ रहा है, तो एन बराबर क्या होता है, N one minus N two होता है। तो दोनों को हम क्या करना है, ऐड करना आता है। तो यहाँ पर देखेंगे असेंडिंग ग्रेडियंट कितना दिया है, वन इन हंड्रेड दिया हुआ है, डिसेंडिंग ग्रेडियंट कितना दिया हुआ है, अस्सी दिया हुआ है। तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा वन इन अस्सी। इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के बाद से जो आता है आंसर ये हमारा ये सी आता है, नाइन बाई आठ सौ आता है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा हमारा सी हो जाएगा। ये देखिए इसका आंसर हो जाता है। डिविएशन एंगल हमारा क्या होता है, हमेशा यही होता है, N equal to plus N one minus N two होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, डिसेंडिंग मतलब ऑलरेडी तो है ही है, तो प्लस प्लस क्या हो जाता है, माइनस माइनस यहाँ पर प्लस हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या था, आज हमारा जो था पच्चीस क्वेश्चन था Highway engineering का। मैं दूसरे सब्जेक्ट को लाऊंगा फिर से, ठीक है। अगर आप लोगों के क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं या फिर प्रैक्टिस कर रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं हमारे चैनल से, तो आप इसको देखिए और अपने दोस्तों को भी सजेस्ट कीजिए देखने के लिए, ठीक है। और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.